रवैया देखकर बेटों का बूढ़े माँ बाप को ये ख्याल आया, जब बारिश ठहर जाती है तो छतरी भी बोझ लगने लगती है। मैं Jay Uttrani स्वागत करता हूँ आपका बाइनोमियल थ्योरम के इस फर्स्ट वीडियो लेक्चर में। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम एक क्वेश्चन लेंगे जिसको कि हम बाय ट्रिक सॉल्व करेंगे। तो आइए समझते हैं क्वेश्चन क्या है और उसको बाय ट्रिक कैसे सॉल्व किया जाता है। देखिए, find the number of terms in the given expansion. ये दो एक्सपेंशन दिए गए हैं। यहाँ पे मैंने दो फॉर्म लिया है। एक दिखेगा आपको सिंगल वेरिएबल, सिंगल वेरिएबल मतलब हर जगह आपको एक्स दिख रहा है। एक दिखेगा मल्टीपल वेरिएबल, देखिए X Y Z P Q कुछ भी आ सकता था, ठीक है। तो सिंगल वेरिएबल में नंबर ऑफ टर्म्स मतलब ये जो है one plus two x minus three x square plus five x cube power whole to the power twelve, जो ये एक्सपेंशन है इसमें कितने टर्म होंगे वो हमको फाइंड आउट करने हैं। और इसमें x plus four y minus three z whole to the power ten, इसमें कितने टर्म होंगे वो हमको फाइंड आउट करने हैं। तो आइए जानते हैं पहले फॉर्मूला, फिर उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। तो देखिए इस टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको ये दो फॉर्मूले पता होने चाहिए। क्या है फॉर्मूले? Number of term in single variable है ना, T one plus T two plus T three plus dot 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 T N. मान लेते हैं इसके अंदर के जो टर्म है, एन क्या दिखा रहा है, एन उसके अंदर के जितने टर्म है उसको दिखा रहा है, एम उसके पावर को दिखा रहा है। ठीक, यहाँ पे भी एन क्या दिखाएगा, जितने उसमें टर्म है अंदर वाले, ठीक है, और एम क्या है, एम पावर को डिनोट करेगा, ठीक है। देखिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा, T one plus T two plus T three plus dot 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 T N whole to the power m is equal to n minus n minus one whole bracket close multiplied by m plus one, ठीक है। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। अभी इसी को अप्लाई करके हम इन दोनों क्वेश्चन को सॉल्व भी करेंगे। और जब मल्टीपल वेरिएबल की बात की जाएगी तब क्या होगा, number of term in multiple variable T one plus T two plus T three है ना plus dot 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 T N whole to the power m, उस केस में क्या फॉर्मूला बनेगा, m plus n minus one C n minus one. ये कॉम्बिनेशन वाला फॉर्मूला होता है। यहाँ पे मैंने फॉर्मूला भी लिख दिया, N C R equal to factorial n upon में factorial n minus r multiplied by factorial r, ठीक है। अब यहाँ पे इसके केस में बात करते हैं तो यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है, वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये फोर क्या एन की वैल्यू हो गई, और m, m power m की वैल्यू क्या है, m is equal to twelve है। और जब इसमें नंबर ऑफ टर्म की हम बात करेंगे तो क्या फॉर्मूला, ये फॉर्मूला अप्लाई होगा, फॉर्मूले को अप्लाई कर दीजिए, n minus one multiplied by m plus one, ठीक है, फॉर्मूले पे हमने अप्लाई कर दिया, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा three multiplied by twelve plus one is equal to thirty six plus one is equal to thirty seven. मतलब कि इस एक्सप्रेशन में कितने टर्म होंगे, थर्टी सेवन टर्म्स होंगे, थर्टी सेवन टर्म्स, ये आपका आंसर है। अब देखिए, अब यहाँ पे हम सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो सॉरी, इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन में क्या ये फॉर्मूला अप्लाई होगा, तो यहाँ पे n की वैल्यू क्या है, n मतलब उसके एक्सप्रेशन के अंदर जितने टर्म्स हैं, कितने टर्म्स हैं, एक दो तीन, थ्री टर्म्स हैं, यहाँ पे हमने थ्री लिख दिया। M की वैल्यू क्या, m पावर को डिनोट करता है, कितना पावर है, टेन पावर है, यहाँ पे हमने टेन पावर लिख दिया, ठीक है। फॉर्मूला क्या अप्लाई होगा, m plus n minus one C n minus one, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ten plus three minus one C n minus one three minus one, ठीक है। तो क्या हो गया, ten plus three thirteen minus one twelve, twelve C two, ठीक है। तो फॉर्मूला यहाँ से आप देख सकते हो, फैक्टोरियल ट्वेल्व अपॉन में फैक्टोरियल ट्वेल्व माइनस टू, मतलब फैक्टोरियल टेन डायरेक्ट लिख देते हैं ना, कोई प्रॉब्लम नहीं, लिख देते हैं फैक्टोरियल टू, ठीक है। तो अब ये क्या हो जाएगा, twelve multiplied by eleven multiplied by factorial ten upon में factorial ten multiplied by two into one, ये फैक्टोरियल टेन फैक्टोरियल टेन से कैंसिल है ना, यहाँ ऊपर लिख दे रहे हैं, हो सकता है नीचे आपको न नजर आए तो, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ये टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो मतलब सिक्स मल्टीप्लाइड बाई इलेवन मतलब सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सिक्स टर्म्स होंगे किसमें, इस गिवन क्वेश्चन में। तो इन दोनों फॉर्मूले का आप यूज करके आपको अगर सिंगल वेरिएबल का कोई क्वेश्चन देता है ना, उसमें पूछता है कि कितने टर्म होंगे, तो आप इस फॉर्मूले को ध्यान रखिएगा, इस फॉर्मूले को आप नोट डाउन कर लो, ठीक है। इसकी हेल्प से आप निकाल सकते हो। और अगर पूछता है कि मल्टीपल वेरिएबल है उसमें कितने नंबर ऑफ टर्म है, कोई भी बड़ा सा एक्सप्रेशन दे सकता है, तो उसके लिए आप इस फॉर्मूले के आ, का यूज करके उसको निकाल सकते हो। ये जो आपका क्वेश्चन है ये कई टाइप के competitive exams जैसे दरोगा वरोगा का हुआ था तो उसमें पूछा गया था, और एनडीए में पूछा जाता है, जेईई मेंस में पूछा जाता है। तो ये अगर आप उससे रिलेटेड कोई भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो या किसी भी क्लास में आपको, तो आपको ये दोनों फॉर्मूले पता होने चाहिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, खुश रहें। जय हिंद।